हिंदू धर्म में हर साल सावन के महीने में तीज का त्योहार मनाया जाता है जब चारो तरफ हर्याली ही हर्याली होती है तब हर्याली तीज का त्योहार मनाया जाता है हिंदू पंचांग के अनुसार हर्याली तीज श्रावन महीने के शुक्ल पक्ष की तत्यातिथी को मनाया जाता है इसलिए हर्याली तीज को श्रावनी तीज के नाम से भी जाना जाता है हर्याली तीज के मोके पर सुहागिन महिलाएं और सभी कवारी लड़कियां सोले श्रंगार करती हैं इस तीज के मोके पर सभी महिलाएं और नव विवाहित लड़कियां हरी साडियां और हरी चूडियां पहनती हैं साथ ही हरी बिंदी को अपने माथे पर लगाती है क्योंकि हिंदु धर्म में हरे रंग को काफी पवित्र और शुब माना जाता है इससे मन शांत रहता है और अखंड सोभागे का अशिरवात प्राप्थ होता है इसके अलावा हरा रंग शिव जी को भी बहुत प्रिय है ऐसे में इस खास मोके पर सुहागे न अपने सुहाग की लंबी उम्र के लिए और कवारी लड़कियां अपने मन पसंद वर के लिए शिव पारवती की पूजा करती हैं आइए जानते हैं साल 2024 में यहें शूप त्योहार की जिन मनाया जाएगा त्रत्यातिथी की शुरुवात 6 अगस्त 2024 को शाम 7 बच कर 52 मिड़ पर होगी तथ़ त्रत्यातिथी का समापन 7 अगस्त 2024 को रात 10 बच कर 5 मिड़ पर होगा ऐसे में उद्यातिती को मानते हुए 7 अगस्त को हर्याली तीज का त्योहार मनाया जाएगा साथ ही हर्याली तीज के पहले दिन मनाया जाने वाला सिंजारी का त्योहार 6 अगस्त 2024 को मनाया जाएगा हर्याली तीज का अपना एक विशेश महत्व है इस दिन भगवान शीव और मा पार्वती की उपासना करने का श्रेश्ट समय होता है और इस दिन जो महिला इवरत रखती है उन्हें शीव जी और मा पार्वती का आशिरवाद प्राप्त होता है तो भगवान शीव जी और मा पार्वती का आशिरवाद हम सब पर बना रहे जै श्रीराधी